दोस्तानी अवामी किस्टे उर्दू अदब और ड्रामा खबीब तंबीर और इंतदार उसेन की यादि दो बहुत ही मौजज़ महमान नगमा सहर जिनका तालूक एंडी टीवी से है मजीद कुछ बताने के जरूरत नहीं है हम हफते में पांच बार उनको टीवी पे देखते हैं में माप हमारी दफ़ास पर यहां तश्रीफ लाई हैं आपका बहुत शुक्रिया आप दाइस पर तश्रीफ लाएं अब दास्तान आज से 200 साल पहले किस तरह लोग सुनाते थे यह हमें महमुद पारूकी ने सिखाया और करके बताया आप भी किसी तारूफ के मोताज नहीं हैं हम सब हज़रात आपको सुनते देखते और सीखते रहते हैं नगमा सहर और महमुद पारूकी और आप तमाम हज़रात थे बहुत शुक्रिया जमरुस साब मैं बहुत शुक्र गजार हूं नगमा का कि बहुत अपने टीमती और मस्रूफ वक्त निकाल के यहां आई हैं गुफटगू करने के लिए तो आपका बहुत खेर मक्तम है आप सब का बहुत खेर मक्तम और महमुद आपका और यह पहली दफागा है कि हम लोग ऐसे बात चीत भले करते रहे हों पर स्टेज पे बात चीत कर रहे हैं और अभी बताया जमर उस्ताब ने कि महमूद ने दास्तान गोई को कितना हम सब लोगों के लिए आसान बनाया है और हम सब वो बहुत सारे लोग इस पीडी के जोर के जिनको कोई जानकारी उस बारे में नहीं थी हम जान पाएं इनकी वज़े से तो ये इनकी एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है तो हबीब तन्वीर और इंतजार हुसें के बारे में हम बात कर रहे हैं और महमूद वो शक्स हैं जो हबीब तन्वीर को और इंतजार हुसें को दोनों को बहुत पसंद करते हैं हवीब तन्वीर से बहुत कुर्बत रही है इन्होंने किताबे लिखी है मैं मॉजञ अब हवीब तन्वीर जो उनकी किताब का तरजमा है जो हवावीब तन्वीर सहाँ में लिखी हूँ और इंतजार हुसेन पे तो किताब यहाँ पर मे Herrот लेकर भी आए हैं, मुमीद करेंगे, उसमें से कुछ आप पढ़के भी सुनाएंगे, अब अवामी किस्तों की जो बातचीत हम आज करना चारे हैं, हबीब तनबीर उंतचार हुसेन के हवाले से, अवामी किस्तों को दुनिया के स्टेज पर पहुंचाने का काम, हबीब तनब अपनी जुबान में बोले, अब चतीजगर के अलावा, फ्रैंस में बोले, जर्मनी में प्ले किया, और हर जगे पे मेमूद, उनको अतना ही पसंद किया गया, और इंतजार हुसेन साहब ने भी वैसे ही, जो उनकी अफसाना है, उसमें कथा कहानियों का जो ज़लक मिलती है तो उन्होंने भी उस रवायत को जो कहीं शाद खोती जा रही थी, अवाम के सामने लाया है, तो एके करके भी बात करेंगे, पर पहले इन दोनों का जो कॉंट्रिबूशन रहा है, इन अवामी कहानियों को, स्टेज पे लाना और बराबर करना, क्लासिकल लिटरिचर के, उ अवीब तन्वीर साब ने अपने थेटर का सफर 1945-50 में आगास किया, उस वक्त इंडियन पीपल्स थेटर असोसियेशन इप्टा अपना उसका वो कायम हुई थी, और इप्टा ने हमारे जो उसके पहले का थेटर का रंग था, उसमें एक नया रंग पैदा किया था, उसके तरह की मुकालमा निगारी होती थी, और जिस तरह का साजो सामान था, वो बड़े एक ग्रांड स्केल पे थेटर होता था, और उसमें जिस तरह का एक हाइपर जो है, वो जिन्दगी को दिखाने का, माइथोलोजिकल्स करने का, नाटकों में लंबे-लंबे डायलॉग्स होन का, एक तरह की एक थियाट्रिकालिटी थी, तो इप्टा ने उसमें एक सादा लौही पैदा की, जबान में, पेशकश के अंदाज में, और जिन जगहों पे पेशकश किये जाते थे, उसमें उन्होंने बहुत वुसत पैदा की, इप्टा ने पहली बार हमारे यहां बीसव उन्होंने काम किया, बलराद साहनी थी, बलराद साहनी साहब थे, शैलेंद्र थे, और बहुत सारे दीगर कलाकार थे, शम्बू मित्रा वगएरा जिनके साथ उन्होंने काम किया, वहां उनकी अप्तदाई ट्रेनिंग हुई, फिर अभीब साभ यहां देहली आए, और देह स्टेज को और्गनाईस किया, वह उससे बहुत मुक्तलिफ था, जो पहले हमारे पार्सी थेटर के ड्रामों में होता था, पार्सी थेटर के ड्रामों में बाकाइदा कर्टन होता था, पर्दे होते थे, और तरह की लवाजमात होती थी, हबीब साहब ने उस सब को तोड़ के सीधे स्टेज पे ऐसा ड्रामा किया, जिसमें ओखला में जब वो हुआ था, तो ओखला की गाउंवालों को उसमें ले आए, लोकल एक कुमार का गधा भी स्टेज पे आ गया, तो बाजार को स्टेज पे दिखाने के लिए उन्होंने एक तरह से इस तरह से इस तरह से इस राडा में तालीम हासिल कर रहे थे पिर उन्हें लगा राडा में तो इतना जोर अंग्रेजी सही दुरस बोलने पे है और मुझे पता ही नी कि मैं हिंदुस्तान जाऊंगा तो अंग्रेजी में नाटक करूंगा या नहीं करूंगा तो राडा छोड़के वो दूसरे क्रियम थेटर ग्रूप में गए ओल्ड विक में जहां उन्होंने कुछ ट्रेनिंग हासिल की फिर उसी जमाने में वेगम कुछिया जैदी से उनकी बात चीत थी उन्होंने हिंदुस्तानी थेटर की बन्याद डाली थी तो संस्क्रिट ड्रामों का कुछ यहां उर्दू में तरजुम रहें। जगह जगह उनकी रहा जगह उसके बड़े बड़े किसे उनकी किताब में हैं कि वो कैसे पैरिस में किसी प्रास थैंक इलजीरियन आदमी था। 선생님 से लिए खाया ओंड और पूरिय Bjlyery trash लिए। hr mike by उनको भी आ दिया जिसकी मद्द से भर और करते हुए आगे बढ़े तो इस तरह पूरा योरप का सवर उनका बड़ा दिल्चस्प था कहीं पब्ज में गाना कहीं परफॉर्म करना वह हंगरी पहुंचे हंगरी से फिर जर्मनी पहुंचे जर्मनी में वह जब पहुंचे तो बर्तोल ब्रेश्ट का इंटिकाल हो गया थ लेकिन उन्हों ने जो उनका बर्लिनर ऑंसॉंबले जो उनकी ग्रूप था उसके बहुत से नाटक देखे उन नाटकों ने उनके जहन पर बहुत गहरा असर डाला ब्रेश्ट की कोशिश ये थी कि अभी तक जो थेटर होता रहा है उस थेटर की रिवायत को तोड़ा जाए थेटर अभी तक ये दिखाता था कि जी ये स्टेज पर जो कुछ हो रहा है ये बिलकुल सच में हो रहा है यानि ये ड्रॉइंग रूम है और ड्रॉइंग रूम सच मुछ का है यहां जो लोग बैठे हैं वो सच मुछ की बात हो रही है किसी का दिल तूटा है तो बिलकुल सच में तूटा है तो थेटर एक तरह का एक दिखावा ये करता है और अभी भी करता है रियलिजम थेटर का जो कि जो कुछ स्टेज पे हो रहा है वो दरसल एक्चुल लाइफ में घटेत हो रहा है जबकि सामने बैठे वाले जानते हैं कि ये आक्टर हैं ये ड्रामा हो रहा है ये असली जिन्दगी में कुछ नहीं हो रहा है लेकिन थेटर के लिए धूंग करना ये दिखावा करना बहुत जरूरी है उस धूंग को बरतुल ब्रेश्ट ने बलकुल तोड़ दिया ब्रेश्ट ने का जी हमारे सामने ओडियंस बैठे हैं हमारे आक्टर सीधे बात करेंगे ओडियंस से कि आप देखने वाले हम दिखाने वाले हैं यहाँ कोई इस तरह का ड्रामा हम नहीं करेंगे गुर करने की बात है कि STEPHAN ell ने ड्रामे से इस ड्रामाईयत को हटा दिया इस दिखावे को और ढूंग को हटा दिया कि जी यहाँ कुछ नहीं है और आप हम को देख रहे हैं तो वो उसने थेटर की तीन दीवारे होती है एक इधर, एक इधर, एक पीछे और सामने होती है एक गलास वाल जैनि गोया की जो कुछ हो रहा है वो बंद कमरे में हो रहा इत्फाक से आप लोग उसे देख रहे हैं देखने वालों को ये नहीं पता कि आप उसे देख रहे हैं ब्रेश ने उस ग्लास वाल को तोड़के सीधे आडियन्स से अपने आक्टर्स का मुझाकरा शुरू किया इस चीज़ ने हबीब साहब को बहुत मतास्र किया फिर वो यहां आए उनका तालुक रायपूर से था और रायपूर से उन्होंने बचपन में अपने 36 गड़ी गाने सुने थे फिर वो जब लोट किया आए तो कई बरस वो 36 गड़ में गूमते रहे और वहां एक नाचा टाइप एक परफॉर्मन्स का फॉर्म था तो नाचा में आक्टर्स क्या करते थे कि बड़े बड़े गाउं में निकल गए दस-दस हजार का मजमा है अब वहां तीन चारों तरफ स्टेज है आक्टर चारों तरफ परफॉर्म कर रहा है चारों तरफ आडियन्स बैठी हुई है तो यह जो थेटर है जो बेंतहा के बड़े स्टेजेस पर खेला जाता उसमें जमीन आस्मान का फर्क है इस थेटर में अवाम शामिल है इस थेटर में करने वाला सब को देख रहा और एक साथ बात कर रहा है उसको लेके हबीब साहब ने एक बहुत ही एहम बात कही क्योंकि अक्सर हम बात करते हैं और बात हैं कि मसलमानों के आने के बात से यहां बहुत से रिवायतें खतंप contain हो गया हमारा सकल्पछर का आर्ट हत्म हो गया हवीब नाचा के आर्टिस्स से जादा बेहतर तोर पे समझ सकते हैं। तो उससे हबीब साहब ने एक नए तरह के थेटर की दाख बेल डाली जिसे उन्होंने नया थेटर कहा और वो हकीकी तोर पे नया थेटर था। वो ऐसा थेटर था कि जिसमें उनके जाहिल 36 गड़ी आक्टर्स आके स्टेज पे परफॉर्म करते थे और अपनी जबान में बोलते थे। यह देखिए बहुत सिंपल सी बात है कि नाचा के अक्टर हैं 36 गड़ी हैं हिंदी नहीं बोल पाते हैं वो क्यों ना 36 गड़ी में बात करें यह कहने को बहुत सिंपल सी चीज है लेकिन यहां तक पहुँचने में हभीब साहब को 15 बरस लगे है कि मैं जिन 36 गड़ी आक्ट पर बिश्तान गोई पर भी है समझ में आने की चीज जो है जिसे अंग्रेजी में कहते हैं सेमेंटिक्स सिर्फ अलफास के मतलब से नहीं कोई चीज समझ में आती है कम्यूनिकेशन का जो आठ है वो अलफास के मानी से बालातर है क्योंकि आक्टर आपको अपने चेहरे के एक्स्प्रेशन से अपने अंदास से उसके मानी से आशना कराता है इस चीज तक पहुँचने में उन्हें बहुत वक्त लगा लेकिन जब एक बार वो पहुँच गये तो फिर उस रविश पे कायम रहे और फिर उनका जो थीएटर था वो दुनिया भर में उसका जादू चड़के बोला बड़े मज़े की बात है वो मैंने जब उन पे डॉक्यूमेंटरी बनाई थे उनके आक्टर गोविन नाम निरमरकर ने मुझसे कहा कि मज़े की बात यह हिंदुस्तान में जब हम करते थे नाटक उस बात पर जहां जहां लोग हसते थे एडिन्बरा में जब हम कर रहे थे लोग वहां भी उसी पे हस रहे थे हाला कि उन्हें जबान नहीं समझ में आती थी तो हबीब साब ने थेटर को जबान के दाएरे से हटाया देश के दाएरे से निकाला और एक ऐसी बैनुल अक्वामी जबान थेटर की खल्क की जो मेरा ख्याल अभी भी बहुत यूनीक है क कि उनका नाटक उत्तरप्रदेश के किसी छोटे से गाउं में, किसी गस्बे में, किसी शहर में और किसी बड़े से बड़े इंटरनाशनल अरीना में बड़ी आसानी से परफॉर्म किया जा सकता है और ये यूनिवर्सालिटी उनका खासा है जो हिंदुस्तान के किसी और प अबीब साहब की एक जो खूबी है वो छुपी वी थी कि वो अपने अक्टर्स को इस तरह चुनते थे या वो पहचान पाते थे उस खूबी को कि ये अक्टर्स लैंग्विज की जो एक दिवार है उसके भी यॉन जा सकते हैं ये उनकी पार्खी नजरती जो हर के बस की बात इस पे पहुंचने में उने बहुत वक्त लगा जब उन्होंने 1960s के पूरे डेकेड में वो नया थीटर के ड्रामे करते थे और जैसे हम इतने लोग बैठे हैं बड़े से हॉल में उतने ही लोग उनके नाटकों को देखने आते थे और उसी तरह से वो करते रहे दस साल तक देखत लगा थे हूंड़े बहुत अच्छा करते हैं तो जिसके अंदर गानागाने की सलाहिएत है और जिसके अंदर नाच करने की सलाहियत है वो ही दरसल थेटर का और स्टेज का आक्टर हो सकता है और जिसके अंदर ये सलाहियत नहीं है वो हमारे modern हिंदुस्तान का modern actor कहलाता है तो हबीब साहब ने ये जब 1973 में जब उन्होंने किया था ये लगा कि मैं आक्टर को क्यों बांध रहा हूं जबान के दाइरे में इन्हें अपनी जबान बोलने दो ये अपनी जबान बोलके भी अपनी बात लोगों तक पहुंचा सकते हैं तो वहां से उनका एक निया सा फरिशन दो और आपने जिकर किया था आर्ट के ज़रिये वहां तक बहुंच रहे थे बिल्कुल उस पर पंडितों को या ब्रामणों को संस्कृत जानने वालों को बड़ा एतरास था उस जमाने में कि यह क्या कर रहे है संस्कृत का ड्रामा इतना हाई आर्ट फॉर्म है उसको यह ऐसे अनपढ़ फोक आर्टिस के थूपेश कर रहे हैं तो असल में क्या था कि संस्कृत ड्रामे हमारे लिए बड़ी मुश्किल पैदा करते हैं Sanskrit ड्रामों को पढ़ेंगे तो Sanskrit ड्रामे में यह होता है कि Stage पे दिखा है कि वो साब घर में आया घर के बाहर है उसी Scene में वो घर के अंदर घुसा उसी Scene में वो घर के अंदर जो है वो कमरे में पहुँँच गया अब आप यह जो Aristotle ने दी थी unity of time and space इसकी जनाब जहां पर आक्शन हो रहा है अब उसको एकदम से आप बदल थोड़ी सकते हैं आपने ऐसा कोई ड्रामा नहीं देखा है कि जिसमें सीन शुरू हुआ ड्राइंग रूम से वो बढ़के जो है वो डाइनिंग रूम में चला गया ड्राइनिंग रूम से बेडरूम में चला गया और बेडरूम से घर के पिछवाड़े निकल गया वहां लोग जूला जूलने लगे एक ही सीन में ये चार लोकेल्स आप कैसे दिखाएंगे ये बड़ी मुश्किल संस्क्रिट ड्रामे पेश करते हैं और अभी भी करते हैं हभीब साहब ने उसके लिए क्या किया उन्होंने उसको कट थ्रू किया कि जनाब ये स्टेज के लिए हमको सेट बनाने की जरूरत नहीं है हम एक जो हैं वो एक गोल सा दरख बने बना दिया यहां एक प्लाटफॉर्म रख दिया अब यही सब कुछ है इस बात को यूं समझिए कि थिएटर का आर्ट वो है जो मीर साहब ने कहा था यह तवह हम का कार खाना है यहां वही है जो एतबार किया जब आपने अधवार कर लिया कि यह ड्रॉइंग रूम है तो फिर हमको यहां बड़ी बड़ी दीवार रखने के जरूरत ही क्या है और्डियंस मान रही है कि ये ड्राइंग रूम है हम मान रहे हैं कि ड्राइंग रूम है वो बाकी नकात हुब बैठे हैं तो अपने घर में बैठे रहे हुँआ हुँषाम को आई 끝 तो यह हैं में बात जो नोंlectric वी अंने तो ये अवामी क्या है और खास क्या है या फ्रासिकल क्या है और लोग क्या है ये फर्क 20-30 सदी की पहले जिसा हम बात भी कर रहे थे कि वो था नहीं तो ये हमारे नजरिये में ये फर्क आया कब कैसे दाखिल हुआ किसकी साज़िश दिये है तो अब ये देखी जी क्या चीज़ ऐसी क्या कौन सी चीज़ है जिसे मुस्तनत समझा जाए कौन सी चीज़ है जिसका जिकर अदब में अफसाने में या नौवल में है तो वो मुत्बर है और कौन सी ऐसी चीज़ है जिसका जिकर करने से वो अब्तिजाल उसमें पैदा हो जा यह तो इप्तिजाल का मामला हो गया यह नीचे हो गया इन चीज़ों को हमारे हाँ जदीदियत के रुजान ने जदीदियों जदीदियत का जो महिम चली उसने तोड़ा था अदब में उसके मैं हटता हूँ बात यह है कि हमारे यहां 19 सदी के पहले अफसाने और नॉविल तो लिखे नहीं जाते थे अफसाने और नॉविल तो 19 सदी योरप की इखिरा है इसका ये मतलब नहीं कि हमारे यहां उसके पहले अदब नहीं होता था हमारे यहां लोग किसे सुनाते थे सुनते थे हमारे यहा जो किस्सा गढ़ा अब उस तरह के किस्से कहानियों को मौडन स्टेज के ने काबिले एतना नहीं समझा। modern stage ने ये समझा कि जी modern जो चीज स्टेज पे दिखाई जाए और स्टेज पे की जाए तो इस तरह की चीज हो जो गोया की एक बूजवा तरीके से निकल के आई है जिसमें modern सोच और समझने वाले और तालीम रखने वाले लोगों ने पेश की है उन्हों ने अपने बारे में पेश की है उससे क्या हुआ कि हमारी जो बेंतहा की बेशकीमती विरासत थी लोग कहानियों की गिस्सों की वो हमारे स्टेज और अदब दोनों से हटा दी गई तो अब जैसे लोरिक और चंदा है वो बड़ाई मशूर फोक स्टोरी है जिसके उपर मुला दाओद ने चंदायन लिखा लोरिक और चंदा की ये जो कहानी है जो कई सो सालों तक हमारे यहां मकबूल रही modern स्टेज पे आज तक किसी ने उसका presentation नहीं किया है ये इस तरह से समझे कि जैसे शेक्सपेर ने रूमियो और जूलियट नाटक लिखा था तो रूमियो और जूलियट की एक रिवायत थी उनके इश्क की शेक्सपेर ने उसे लेकर एक modern फॉम में ढाला तो वो हमारे हमसब के आलमी अदब का रिवायत का विरासत का हिस्सा बन गई हमारे ऐसी ढेरों कहानिया थीं किस्सा चहार दर्वेश की कहानिया पंच्टंत्र की कहानिया कथा सरित सागर की कहानिया दासताने अमीर हम्जा की कहानिया जो लोक जबानी रिवायत में कायम थी जिन्दा थी जावेद थी लेकिन उन्हें कोई स्टेज पे पेश करने की लिखा हबीब साहब ने उसको उठाया हबीब साहब ने चरंदास चोर को इस काबिल बनाया कि चरंदास चोर पिछले 50 साल से होता आ रहा है और दुन्या में जहां भी होता है वो उसी तरह मकबूल होता है लेकि अभी भी हमारे मुल्क की 30-40% आबादी अनपढ़ है जो लोग लिखे हैं जो मौडर्न आते हैं हौल में आके बैचते हैं और जो बूजवा तैजी भी रखते हैं उससे हमने अपने अवाम को थेटर से बाहर कर दिया हबीब साहम ने वो थेटर इजात किया जो हमारे अवाम से भी गुफ्तगू कर सके और अवाम की भी दिल्चसपी का हा हो सके चरंदास चोर में ये खूबी है कि वो एक गरीब से गरीब अनपड़ा आदमी से लेके जैसा मैंने अर्स किया अमरीका में बैठे बड़े काबिल लोगों तक भी एक तरह से उनको अपील कर सकता है और ये खासियत इबराहीम लकाजी के या कोई भी और हमारा थेटर का डिरेक्टर हो उसके ड्रामों को हासिल नहीं है कि वो अवाम और खवास को यकसा तोर पर अपनी तरफ लुभा सके तो आप जैसा कह रहे हैं कि ये जो उनकी खासियत थी कि वो भारी भरकम थेटर से जो एक जुड़ा हुआ था कि बहुत पाबिल लोगों के लिए हैं बड़े दानिश्मन लोगों के लिए हैं बड़े समझदार हैं तब ही थेटर देखने जाएंगे तो ये जो एक दर ये ये उन्होंने हटाया और उसको आम लोगों से जोड़ा आपने चरंदा स्चोर की बात की उसकी खूबी की बात की आगरा बाजार में भी यही खूबी है कि वो 60 साल तक लगातार प्रोडक्शन में रहा और अभी भी बतौर एक ओडियंस आप जब उसे देखते हैं तो उतन आगरा बाजार में ओकला के आक्टर्स इस्तमाल हुए एक वहां के संगीत और तमाम चीज़ें क्या खूबिया आगरा बाजार में रही जो अभी भी वो इतने सालों के बाद अलग नसल को भी उतना ही भाता है ये बिलकुल आपने एक बहुत ही उम्दा बात ती देखिए एक उसमें आगरा बाजार में एक टाइमलेसनेस है वो अपने वक्त से मकयद नहीं है जिस दौर में लिखा गया उस दौर के बाहर भी लोगों को अपील करता है आप उनीस सो चालिस और पचास की हमारी जो तरक्की पसंदी की शायरी है उसे पढ़िये या जो हमारी रिवल सकती है क्योंकि pop में एक टाइमलेसनेस होती है फोRoq जो हमेशा चलता है जो जदीद अदब है ओ अपने वक्त और अपने जमाने से एक कैद है बहुत सारा जो या लिटरिवल करते हैं उस जमाने में जिसमें हमको अपील करता था आज की जमाने में जिरूरी नहीं कि हमें अ बहुत सारे अफसाने जो हमारे जदीद अफसाना निगारों ने लिखे 1960 और 1970 की दहाईयों में वो आज आप उनको पढ़ नहीं सकते दुबारा जबकि उस वागने में वो बहुत मकबूल थे लेकिन फोक में एक टाइमलेसनेस है वो तब भी चलता था आज भी चल रहा है और आगे भी चलेगा अगर modern education ने हमारे दिमाग को उतना बदल न दिया हवीब साब ये कहते थी जब कोई actor आता था तो वो पूछते थे कि पढ़े लिखे हो या वो पता चलता लगी पढ़े लिखे हो तो उससे कहते थे तुम जाओ गिल्ली गिल्ली जाओ और ये वाक्या है कि अचली जो modern आला जो इस तरह की तालीमी निजाम से हम गुजरते हैं वो तालीमी निजाम हमारे अंदर value एड़ करने के बजाए हमें और जो है अपनी रिवायत से और अपने आसपास के अतराफ से और काट देता है तो हबीब साहब जो है उन्हें उस तरह के आक्टर्स की ज़रूत थी जो पढ़े लिखे ना हूँ क्योंकि पढ़े लिखे ना हूँ और ये बात आज भी मैं आपसे कहता हूँ क्योंकि अर्दू के बामले में जो हरियाना है या यूपी है या बिहार के देहात में आप जाएंगे तो जो आदमी स्कूल नहीं गया उसकी जबान में आपको अर्दू के बहुत सारे अलफाज इस्तेमाल होते हुए मिल जाएंगे बजाए उसके कि जो आदमी स्कूल गया है, जो आदमी स्कूल गया है, उसकी जबान में आपको उर्दू के वो अलफाज ना मिलेंगे, जो जिसे कहते हैं तद्भाव जो निकला है और भर उसका रूप बदल गया, बहुत सारे ऐसे उर्दू के अलफाज आपको मिल जाएंग प्राबों में अगर पढ़ाई जाती हो तो पढ़ाई जाती हो लेकिन मुझे उसका इलम नहीं है। लेकिन ये जो खिसे कहानियों की ये जो रिवायत है हमारी लोग की इसको मिसाल के तोर पर वजदान देथा का मैंने जिक्र किया वो राजस्थानी राइटर थे। वजदान विजएदान देथा ने ये पाया कि जी ये modern हिंदी में जो चीज़ें लिखी जा रही है वो तो उन्हीं लोगों के लिखी जा रही है जो सरकारी दफ्तरों में आम तोर से क्लरकी करते हैं कुछ अफसर भी पढ़ते हैं हिंदिया दब मैं यह नहीं कहता है लेकिन उन लोगों के लिए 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 दिखाई जा रही है तो विजयदान देथा ने क्या किया कि उन्होंने राजस्थान में घूम घूम के वहां से कहानिया जमा की जो चरवाहे कहा औरतें जो सिन रसीदा हैं वो दरसल आपके कल्चर की सबसे बड़ी मुहाफिज हैं अनपढ़ उमर रसीदा औरतें हैं उनके पास आपके कल्चर के बारे में जो मालूमात हैं आपके कौम और आपकी तशख्छस और आपकी पहचान के बारे में वो किसी के पास नहीं है तो धर्म और पंडित इन चारों के खिलाफ लिखते थे अब उन्होंने इतनी कहानियां जमा की कि बातानी फुलवारी के नाम से राजस्थान में उन्होंने अठारा जिल्दें चापी अठारा जिल्दें और राजस्थानी के जबान तखलीक की फिर राजस्थानी को उन्होंने मानियता दिलवाई जिसकी वज़र से उन्हें साहित अकैडमी पुरसकार मिला अब यह सिर्फ एक राजस्तान की मैं बात कर रहा हूं ऐसे हजारों किसे कहानिया हैं जो हमारे अपने शहरों में हमारे अपने गाउं में हमारे अलाकों में हैं हमने उन्हें दर्खोरे ऐतना नह समझा कि जी वो साथ वो किस काम कि है वो तो हाम लोगों की बकवास है गप है और यही आटिशूट फिर हमने दास्तान गोई की तरफ भी रायज किया था उसके तरफ लागू किया था मगर वो दूसरा पित्सा है इंतजार साथ के बारे में मैं बात करूंगी लेकिन पहले जो आप तमाम लोगे शामिलों के बार में अब पैसिव ओडियंस नहीं थी एक अक्टिव ओडियंस पे इंवाल्व करते हो तो दास्तान गोई बिल्कुल वो ही है बलकि अगर लोग नहीं शामिल होते हैं तो शायद आपको वो एनरजी नहीं मिलती होगी जैसा कि लोग उसमें शामिल होते हैं एक डायलॉग है ऑडियंस और आपके बीच में तो इसमये सिमिलारिटी है ये बिल्कुल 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 और यह हमेशा से वहिए आप किसी मुषायरे का तसवर कर सकते इसमें ओडियंस हमारे जडियंस की तरह बिल्कुल चुप-चाप बैठी और बहुत उभारा और इस चीज़ को भी उन्होंने बहुत जोड दिया और आप की दास्तान गोई का जो अंदाज है वो भी उभरा है बदला है वो ऐसा नहीं है जैसा होना चाहिए ता सिर्फ कि आप उसको सिर्फ कह रहे हैं उसमें थोड़ी आक्टिंग भी आई है जिसके बार हवीब साब मरी खुशनसीबी थी कि उनके उमर के आखरी सालों में उनके साथ था और थोड़ा बहुत उठा बैठा उनके साथ तो उन्होंने दास्तान गोई जब देखी थी पहली बार हम रहसल कर रहे तो पहला साल जब शुरू होई थी उसी वक्त की बात है उस वक्त में उन्होंने जो है वो उन्होंने देखा तो उन्होंने लगा कि भई यह जो आप कर रहे है इसमें थोड़ा सा आप और बढ़ाईए इसको थोड़ा इसको ऐसे फॉर्म को फिक्स मत कीजिए थोड़ा बहुत उठके चलना फिरना हो थोड़ा लोग जेस्टिकिलेशन बढ़ा के दरफ्ट की बात नहीं करते हैं, यहां के लोकल फ्लोरा और फाना की बात नहीं करते हैं, आप सर्व के पेड़ की बात कर रहे हैं, जो हिंदुस्तान में होता नहीं है, वो बुल बुल जिसने किसी ने देखी नहीं है, तो फारुकी साहब ने यह हमें दिखाया साहब कि यह जो लोकल जिसे आप कहते हैं लोकल कलर इससे नहीं आता है कि आपने इतने दस पेड़ों के नाम गिनाएं कि दस पंचीयों के नाम गिराएं कि नहीं लोकल फ्लेवर इस तरह से आता है कि आपकी शायरी का करने की कोशिश कर रही है आपकी शायरी में जो शायरी जिसे कहा जाता है वो क्या चीज़ है तो लोकल फ्लेवर हमारे उर्दु शायरी में इस वज़े से है कि हमारी उर्दु शायरी संस्कृत शेरियात के बेइनतहा कREEब है और जिसे हम फार्सी शेरियात कहते हैं जो फार्सी फार्डर, एरान में रायज है उससे बहुत दूर है उसी तरह दास्तान गोई का भी मिज़ाज है अब दास्तान गोई है या उर्दू शायरी है इन चीजों को या संस्क्रित शायरी है या ब्रज शायरी है इन चीजों को आप हमारा जो वाइडर आर्ट्स हैं उससे अलग करके नहीं देख सकते देखे उर्दु शाइरी में बात को महीन करते जाना ऐसे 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 एक छोटी सी बात है बुल-बुल का, उम्रीव सर्व पर राख गाना उसमें आपने अंदर उसको तराशते चले गए आपने वो गुल-बूते देखे हैं हमारी इमारतों में नकाशी पर इस्तेमाल होते हैं उसमें भी वही चीज है आप उसको तराष्टे चले गए आप गोर से देखिए कितनी इंट्रिकेट चीज है बाहर से देखिए तो फूले अंदर से देखिए कितनी इंट्रिकेट है या आप हमारे खजराओं में हमारे स्कल्प्चर्स देखिए कहने को वो दस औरतें और मर्द एकी तरह से खड़े हुएं लेकिन आप गोर करेंगे तो हर चीज एक दूसरे से जुदा है तो ये जो चीज है और इस बात को बहुत मशूर फ्रेंच फिलोसिफर बेन्यमिन वॉल्टर बेन्यमिन ने यूँ कहा कि ये जो आर्ट है जो हमारी आर्ट्स और क्राफ्ट्स हैं जैसे हमारा ये आप भी कोई भी उगालदान पुराने उठा के देखिए उस पे जो गुलबूटे बने हैं जो पांदानों पे नक्ष बने हैं नक्ष और निगार वो कितने इंट्रिकेट हैं बाहर से देखने पर आपको लगता है जी बस यही एक चीज है लेकिन उसमें पेश दर पेश दर पेश दर पेश है ये जो अमल है एक ही चीज को घिसते चले जाने का ये अमल उस अमल से बहुत मुशाबहत रखता है जैसे समंदर पत्थर को घिसता है कितनी सदियां उसमें लगती है समंदर को पत्थर को घिसने में और रेत बनाने में ये उस अमल से मुशाबहत रखता है जब हमारा शायर एक बड़े मोटे से मजमून को कहने का मतलब यह था कि ग्रादास्तान गुई और अबीब साहब जो करते थे और वजाइदान देता करते थे वो कोशश हैं एक तरह की कोशश हैं अदबी तोर पे आप देखें पोईटिकली देखें आर्टिस्टिकली देखें तो जी और इंतजार साहब की जो अफसाना रिवायत थी वो कहीं दरकेनार हो गई थी और वो छूट रही थी जी और उस पे वो इंतजार साहब को मैंने सुना और के कई इंटर्विव में वो जशने रेखता में भी आये थे अब पिछले के पिछले साल तो उनकी कहानी एक है नर्णारी जिसके बारे में बात करे थे उनके उन्होंने कहा कि मुछ पे लजाम लगा कि मैंने ये चोरी की जर्मन राइटर से टॉमस मान से फिर हुआ कि गरीश करनाड ने भी इसको चुरा लिया और उस पे लिखा तो इंतजार सब कहते हैं दर असल हम सब ने इसको बेताल 25 से चुराया तो वो जो रिवायत हमार ही लोग कथाओं की थी उसको उन्होंने ना सिर्फ जिंदा किया बलके लोगों के सामने जस तरह से लाया और एकी वो लोग कथा कितनी तरह से पेश हुई इनतजार हुसैन साब की जो यह खाध्यत है जी बालकुल इनतजार साहव में जब अफसाना लिखना शुरू किया श 1955 में अपना एक अफसाना लिखा रेल का कटा हुआ डबा तो नासर काजमी ने उनसे कहा था कि भयार इंतजार ये तो तेरा अफसाना एक कथा हो गया है तो अब कथा क्या चीज है और अफसाना क्या चीज है उसमें बड़ा बुनियादी फर्क ये है कि कथा सुनाई जाती अफसाना पढ़ा जाता है जो चीज सुनाई जाती है उसकी शेरियात अलग होती है जो चीज पढ़ी जाती है उसकी शेरियात अलग होती है जो चीज सुनाई जाने के लिए है उसका वो कोई अंत नहीं है ना आगाज में उसका ना मेरा ना उसका कोई अंत तो वो चले जाती है वो सुनने वाले और सुनने वाले की इश्तिराक से बनती है अफसाने में आपका किरदार पैसिव है दास्तान गोई में या पिर नाटक देखने में आपका किरदार आक्टिव है आपके participation से वो चीज़ बनती है तो इंतिजार साहब वो पहले शख्स थे जो नहोंने कहा कि भई ये जो हमारी कदीम किसे कहानिया है उन्होंने जब लाहौर में पहली बार हिनुस्तान में अपनी तालीम के दोरान नहीं लेकिन लाहौर में उन्होंने पहली बार जब पंच्चतंत्र पढ़ा तो उन्हें लगा कि ये कौन से किसे कहानियों का सिलसला है जिसमें कभी जानवर है कभी उंट है फिर उन्होंने कथा सारिट सागर पढ़ी फिर उन्होंने बेताल पचीसी पढ़ी इन सब को पढ़के इंतिजार साब को लगा कि हमने जो अभी तक अपने किस्से कहानिया लिखे हैं वो मगरिबी रिवायतों से माखूस करके लिखे हैं या फिर हमने अर्बी अज्मी रिवायतों से लिए हैं लेकिन ये एक जो शानदार किस्से कहानियों की रिवायत हिंदुस्तान जन्नत निशान में चली आती है उसको हमने छोड़ दिया ये कहे कि जी ये तो दास्तानी चीज़ है ये तो अलिफ लैला टाइप की चीज़ है ये तो पुरानी हो गई फरसूदा हो गई लेकिन उन्हें ने का नहीं जाना अब ये फरसूदा नहीं हुई है ये आज भी हमारे काम की है तो उन्होंने उनको बरतना शुरू किया उसमें उन्हें लगा एक पहली बात तो ये कि जा तक कथाओं और पंच्च्टंतर और कथा सरित सागर के मरकज में महज इनसान नहीं है जिसे कहना चाहिए इनसाने महज उसकी जो काइनात हैं उसमें तमाम तरह की मख्लुकाश शामिल है पेड़ शामिल हैं परिन चांजर के चरिंद परिंद न दास्तानों की फिजा में आते हैं और जाते हैं तो पहली चीज़ जathा उन्होंने अपसें अफसानों के कोशश मे उन्हें अलिफ लैला के किस्सों को देखा, दास्तानी अमीर हमजा के किस्सों को देखा, महात माबुद की जातक कथाओं को बरता, और उन सब को अपने अपने अफसानों में इस तरह से पेश किया, कि आज वो हमें अपनी रिवायत का उस तरह से हिस्सा मालूम होती है, जैसे एक magic realism उसमें नजर आई कि एक इनसान है वो बैठके एक कहानी सुना रहा है कि हजार साल पहले मैं हिरन था तो मैं क्या कर रहा था तो एक magic realism जो Latin American literature में है वो यहां भी नजर आता है और वो उनको नजर आया उन्होंने का कि मैंने पढ़ा और मैं अपनी जातक कताओं लिखने लग गया तो जातक कताओं का असर है उनकी अफसानों में आपको सूफी असर भी नजर आता है जहां बल्कुल बल्कुल तो कई तरों का तरह का असर जो है उन्होंने ऐसा लगता बाद लगए दाद सूफ़िया के मलفوظات ہیں उनके किसे हैं उनको लेके उन्होंने बिल्कुल एक मौडर्न रूप दे दिया है तो इंतजार साहब का ये कहना था कि जी हमने ये समझा कि ये जो किसे कहानिया थे ये पुराने हो गए और हम आज एक मौडर्न दुनिया में आ गए अब हमें इनकी जरूरत नहीं है नहीं एक्चरी जो इनसान का काइनात से जो रिष्टा है वो रिष्टा तो अभी भी मोरोलेस वही है जो पहले था इसलिए कि आपने हुआई जहाज उडा दिया अपने स्पेस में उससे आपका काइनात से रिष्टा नहीं बदल जाता आप अभी भी उतनी हकीश है है एक चोटे से प्लानिट पे एक चोटे से सितारे पे एक माइनर सितारे माइनर स्टार जिसे स्टीफन हौकिंग ने कहा था एक माइनर स्टार के साटलाइट के और्बिट में आप घूम रहे हैं तो दुनिया बहुत वसी है काइनात बहुत वसी है आप कितनी भी हवाई जहाज और न्यूक्लियर बम बना लें, इनसान का काईनात से जो रिष्टा है, मौट से, गम से, बीमारी से, पैदाइश से, और फना हो जाने हैं जो चीज है, वो कभी बदलने वाली नहीं है, अभी तो नहीं बदली है कमसकर, तो जब इनसान को फना होना है, तो उसका काईनात के साथ बन्यादी रिष्टा अभी भी नहीं बदला है, और वैसे ही है जैसा पहले था, तो जब आपका काईनात के साथ बन्यादी रिष्टा वही है, तो हमारे दो सौ साल पहले और पांत सौ साल पहले, और हजार साल पहले, जो हमारे जिसे कहना चाहिए, दानिशमन्द उसके बा थी या मुशाहिदे की कमी थी देखिए अलबरुनी जब लिख रहा था तब तो ना मार्क्स थे ना फ्रॉइट थे ना आइंस्टाइन था ना न्यूटन था इसका ये मतलब नहीं कि अलबरुनी के अंदर दुन्या को काइनात को और बदियात को और फिक्जिक्स को और मिटल इसंशन ऑफ पॉस्टेरिटि आगे आने वाली नसलों की हिकारत चुहें उससे देखें न थो हमने अपने बज़र्गों को छोड़ा न न हमारे आने वाली नसले हमको छोड़ेंगी यहें भी वह उसी हकीर निकाहों से देखेंगी, जैसे हम अपने पिछले 200 साल पहले की ल तो इस चीज़ को इंतजार साहब ने सबसे जादा शिदत से हमें इसका एहसास दिलाया यह जो जहन है जिसने इर्तिका पाई है हिंद इसलामी जहन है इस हिंद इसलामी जहन में हिंद उतना ही एहम है जितना इसलामी है और बाजे दफ़ा हिंद जादा एहम है क्योंकि आप जो हैं भले ही आप हजज करने भी जब जाते हैं तो ऐसा नहीं है कि आपके हिंदवियत खतम हो जाती है और आप एकदम से सुडानीज और लिबनीज और जर्मन्स के साथ मिलके अपनी जो है वो जो इकबाल सहाब का खाफ था वो पूरा हो जाए ऐसा नहीं होता है तो वहां उम्मत इसलामिया जो है वो नागजिरी तोर पे और बजा तोर पे क्योंकि पुरान की भी आयत है कि कजालिका जैनना लिकुल्ली उम्मतिन अमलुहू कि हमने हर कौम को अपने अपने अमल उसके लिए रागब बनाए है और पसंदीदा बनाए है और उन अमल पे चलना कोई ऐसी बात नहीं है उपर वाला उनसे सवाल करेगा तो ये जो बात कहने की मैं कोशिश कर रहा हूँ कि इसमें जो हमारी रिवायतें आ रही थी अब जैसे अर्दू शायरी में हमने जो है वो हम लोग अर्दू शायरी पढ़ते हैं रहीम दास हम उसमें नहीं पढ़ते हैं हम कबीर बहुत कम पढ़ते हैं सूर दास हमारी समझ में नहीं आता है तो हमने जायसी कहा गया मालिक मुहम्मद जायसी की पदमावत को हमने हिंदी वालों के लिए छोड़ दिया और आप देख रहे हैं कि उन्होंने क्या गद बनाई है तो जब हमने अपनी रिवायत से इन सब चीजों को मुस्तरत कर दिया तो अब फिर वो उसको लेकर कहा जा रहे हैं और कहा उड़ रहे हैं इस पर हम क्या शिकायत करें हवीब साब और इंतजार साब बार बार इस बात को याद करते हैं कि कैसे उनका घर मुसल्मान महले में था डिबाई में उसके चारों तरफ जो दूस्रे बाकान थे वो ऐसी सरहत पे था कि उसके चारों तरफ घरेningar वे तो हंदू मकानों से लेकिन वो थे मुसल्मान महले में और दिवाली में जब धिय जलते थे तो दरاصल उनकी मुन्डेर पे जलते थे और इसकी याद वो बार-बार करते हैं और हबीब साहब जो है उनके आगरा बाजार हो आप देखते हैं कि कृष्ण जनमाश्टमी और वो गीत कैसे उसमें हावी है तो दोनों में ये एक जैसा है ये जी बिलकल बहुत से चीज़ें तो ऐसी हैं जो ऑटारवी से अर्दू में अब मीर सभी था ये वाली पे नज़मे लख नज़ए तकी है हमारे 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 यहां हिंदू मझहब को उस जमाने मैं ऐसा नहीं समझा जाता था कि हिंदू मझहब की बात करने ये रस्म अख्यार क खतम हो जाएगी, ये अदम एतिमादी की निशानी है, क्योंकि हमको अपने आप पे, अपनी तशक्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् चांदी ने कहा था कि मैं चाहता हूँ मेरे घर की सारी खड़कियां खुली रहे और तमाम दुनिया से हवाएं उसमें आती रहे जब आपको एतिमाद होता है तो आप बाहर से असर खुबूल करने में आपको डर नहीं लगता जब आप अतम एतिमादी में मुब्तिला हो जात और डर हमेशा तशद्द पैदा करता है जिसके अम असरात पड़ोसी मुलक में बहुत ज़्यादा देख रहे हैं तो कहने का मतलब ये था कि ये जो सारा जो दाइरा था जिसको हिंद इसलामी कहा जाता है उसमें जो हिंद भी हमारी जो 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 विरासत है आफ्टर है वो अर्बी में बात करूंगा तुर्के हिंदुस्तानियम दर हिंदवी गोयम सुखन मैं हिंदुस्तानी तुर्क हूँ इसलिए हिंदवी में बात करता हूँ तो ये जो हमारे अतराफ की चीजें हैं 1857 से पहले हम ऐसा नहीं समझते थे कि जी हमने इसका जिकर कर दिया त बड़ी काम्याजवी से उसे स्टेज पे अफसानों में लाए और हमें एक नए तजर्बे से रूशनास कराया मैंने जो बुद्धिज्म से थोड़ी बहुत वाक्फियत हासल की उसमें बहुत सी वाक्फियत मैंने इंतजार हुसैन के अफसानों को पढ़के हासल की अब उन इतनी उम्दा कहानी जो उसका उसूल है जो उसका फलस्फा है इतनी काम्याबी और चाबुक दस्ती से एक कहानी कच्छुए में उन्होंने पूरे बुद्धिज्म के फलस्फे को समेटा है कि हमें इस पर बड़ा हमें बहुत फखर होना चाहिए वो सुन्दर समुदर है व मैंने बुद्धिज्म का उस तरह का ट्रीटमेंट नहीं पढ़ा है कंणर और तमिल वगएरा मुझे जादा आती नहीं है मगर जहां तक मुझे पता है जहां तक मैं जानता हूं किसी हिंदुस्तानी राइटर ने बुद्धिज्म का उतना उंदा मौडर्न ट्रीटमेंट नहीं पेश किया है जितना इंदजार सहाब कई अफसानों में कर चुके हैं सूफी रिवायत का जो ट्रीटमेंट था जिसे जर्द कुछ ताजीब बिल्कुल बिल्कुल मैं चाहूंगी कि कुछ मिसाल उनकी कहानी की आप दें आपने वो किताब लिकिए उसमें भी आपने देखेंगे अब वो क्या है कि जैसे सूफियां किया और इस्लाम में हमारे नफस का मामला है ची कि नफस क्या होता है और नफस को कैसे आए ये नफस को मारने की जो रिवायत है और नफस को मारने की जो बात है ये चीज़ बुद्दिजम में भी है बिलकुल बुद्दिजम में यही चीज़ है कि नफस को काबू में रखो नफस को मारो अब इस चीज़ को उनके जीरक जहन निकाला और उसे पैदा किया तो अब जर्द कुता में जो है वो एक कुता है जो एक सूफी के साथ रहता है वो कुता दरसल उसका नफस है वो उस पे काबू पाना चाहता है हर तरफ से और कुता उसे जुल दे के निकलता रहता है तो इस तरह की बहुत सारी रिवायतों को मलफूजात को एक आदमी है जो पानी हो दो चड़िया उसकी मदद करने के लिए एक डंडी को अपनी अपनी चोंचों से पकड़ती हैं बीच में कच्छवा उसे लिए उड़ रहा है उस चीज़ को इंतजार साहब ने अलामत बना दिया कि वो जो डंडी आपके मुँ में है वो दरसल आपकी खाहिशात है वो आपका नफस है आप समझते हैं डंडी मेरे मुँ में है नफस पे मैंने काबू पा रखा है मैं पहुँच चुका हूँ और एक छोटी सी चीज़ होत इसमें मतब आप खिसे कहानिया उनका मजमुआ है उन्हें पढ़ें बहुत सारी चीज़ें इंसार साथ में ऐसी बरती है एक मुझे यादा रहा है आपने इसके बारे में जिक्र भी किया है शायद हबीब तनवीर साथ की किताब जो आपने तरजमा की है कि एक मौलवी का कि है उसमें और बहुत बहुत अच्छी तरह आप सुनाते हैं इसे तो यहां पर जो बैठे बैठे लोग सुनते सुनते ठक गए होंगे वो थोड़ा सा वापस जाग जाएंगे कि एक मौलवी साथ है कैसे वो कुछ पढ़ते हैं कुरान की आयत और आसमान में उड़ने लगते हैं और जब सही पढ़ा जाता है तो कैसे नीचे गरते हैं मुछ सुनाएंगे हैं असल में क्या है कि हमारे यहां जो हैं लोग यह समझते हैं कि अगर आपने अपने गले को तकलीफ पहुंचाए बगएर अगर आपने कुरान पढ़ा या कुछ पढ़ा तो इसका मतलब कि आ आपने नहीं निकाला तो तो अलवी साब ने गाओं का किस्सा निकाला है कि एक साहब उनके गाओं में एक मौलवी साहब थे तो उनके बारे मशूर था कि वो लोगों को मेराज की सहर कराते हैं रोज शाम को बैठते हैं को उनके कुरते का दामन पकड़ता और मेराज की सहर करके चला आता है, अब साब ये वहाँ उत्तफाक से मेरा ख्याल है कोई देबंदी रहे होंगे जो वहाँ आये गाउँ में उन्हें पता चला कि ये कोई गाउं का मॉल्वी है जो इस तरह लोगों को वरगला रहा है उने का बड़ा भाया तो इसलाम घारत हो गया तो ये तो बड़ा मुसीवत की बात है वो गए उसके पास मौलवी के पास मिराज की सायर कराते हो कहा है यहीं बैट जाओ नहीं कुर्तवे का दावन पकड़ दी हो रतिया के हम उड़ा तो हम तुका पकड़ के उड़बा छोड़ना वथ हमको तो वो बै कर रहे थे कि साफ क्या पढ़ रहा है क्या पढ़ रहा है तो गाओं का गमार मौलवी परदा था कहना था यहाईयो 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 यहाईय या हैयो कहयो पढ़के हूं मिराज की सेयर करके चले आए और ये बात तो जग जाहिर है जाहिर से बात है हाजरीन की सिर्फ तलफस से अगर खुदा मिलने लगता तो पर तो क्या कहने थे जड़ा जी और एक इसमें एक मेसेज भी चुपा हुआ है कि किस तरह और एक तो पर उसको वैसे लोगों के सामने रखना और ये मॉलवीजाप पर किसा भी शायद कहीं से ऐसे ही आया हो था बच्पन में उनके मामू थे तीन चार मामू थे काले मामू पीली बहंदी वाले मामू इस तरह के बहुत सारे मामू थे उनके सिलसला था एक मामू उनके पुलिस म मामू आते थे उनके कांग्रेसी मामू को गिरफ़तार करने तो उनकी नानी उनको जो हैं बकस में चुपा देती थी, कहती थी यहां घर में नहीं है, वो कहते थे ममा तुमने चुपा रखा, हमको पकड़के ले जाने दो, तो इस तरह की बहुत सारी चीज़ें होती रहती थी तो जैसा मैंने आर्श किया आपसे कि वो जो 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 चीज़ें हम अपने जो हैं बच्पन में सुनते हैं और उन्हें हम यह समझ कर की जी यह तो कोई ऐसी एहम बात नहीं है, उन्हें खारज कर देते हैं, उसकी वज़े से हमारे अदब को बहुत नुकसान पहुँचा और ह बहुत ही इज़त याफता सिन्फे सुखन थी, आज आप किसी से कहिए स्टोरी टेलिंग तो वो अपने बच्चों को लेके चला आता है, बच्चों को भी स्टोरी सुननी चाहिए, लेकिन क्या मतलब आपकी अकल मारी गई है कि आप खुद भी कोई इस काविल नहीं समझते कि हम भी स्टोरी सुनेंगे, तो स्टोरी टेलिंग के नाम पे आज जो हम समझते हैं कि सिर्फ बच्चों के सुनने की चीज़ है, यह ऐसा क्यूं हुआ, यह तो हमारी अपनी कमी और हमारी समाजी, यह सूजबूज की कमी है, कि हम यह समझते हैं कि कि किस्सा सुनाना और कहा पाब और हर बड़ा अमीर और अम्रा अपने साथ एक किस्से सुनाने वाले को रखता था तो इसका हुआ यूं कि जिसे कहा जाता है कि 19. सदी में जब अंग्रेज आए और उनका तसल्लत हम पे हुआ तो उन्होंने हमें बताना शुरू किया कि जी ये तो बेकार है ये बेकार है ये बेकार है ये बेकार है आपके पास जो कुछ है सब बेकार है मैकॉले ने कह दिया कि जितना अरब से लेके चाइना तक जितना अदब है वो सब कसब अदब जमा कर लो चाहे किस्से हो नॉविल हो कुछ भी हो और एक यूरपियन शेल्फ की एक लाइबरी की एक शेल् पुरी तरह अपने अंदर जजब कर लिया फिर हमने का जी ये दास्ताने क्या चीज़ होती है इसमें देखिये साहिर हैं उड़ रहे हैं लोग कोई उड़ता है कभी इस तरह से तो बड़ी मुगा मुबालगा है इसमें इसमें तो बड़ा इप्तिजाल है लोगों को चुमा चाटी करते हुए दिखाया जाता है इसमें तो ये क्या जो है बहुत ही इर्राशनल बाते होती है इसमें और कोई इनका कोई सेंस नहीं अभी यहां बैटें अभी वहाँ पहुंच गया कोई इस तरह से नौविल लिखता है तो हमने अपने रिवायतों को दास्तान, मौड नौवल और अफसाने की रूह से जाचना शुरू किया तो जब हमने, देगें अभी जैसे है कि आप अगर चावल डाल खाते हैं और आप उसको इस तरह से जाचना शुरू करें कि जी इसमें ब्रेड है और बेक चिकन है कि नहीं तो जाहर से बात आपको नाकिस लगेगा, तो जब आपने देखने का अपना मीजान वहां से आपने लिया और उस तरह से देखने लगे तो यह तमाम चीजें आपको नाकिस लगने लगी आपके अंदर एक सेल्फ हेटरिट पैदा हुई यह बात मैं ही नहीं कह रहा हूँ यह बात तो फारुकी साब कह चुके है और हमारे हिंदुस्तानी 19 सेंचुरी इंडिया पे काम करने वाले बहुत सारे हिस्टॉरियन्स और प्लिटिकल साइन्टिस्स ने यह बात कही है सुधीर चंडरा की किताब है इस दिप्तो कविराज की किताब है तो जो प्रेजन्ट कलोनियलिजम के आने के बात से आपको यह लगने लगा कि हम बहुत हकीर है हमारे अंदर कुछ भी नहीं है हमने कुछ भी दुनिया के सामने पेश नहीं किया है हमारा अदब भी बेकार है फरसूदा है उसके साथ साथ हमने अंदर अपने अंदर एक Victorian मौलवी पना पैदा किया जिस जिस चीज को अंग्रेश समझते थे कि ये उपसीन है वलगर है उस विक्तारियन मौलवी पने को हमने अपने अंदर पुरी तरह जजब कर लिया अब उस विक्तारियन मौलवी पने को जजब करने का नतीज़ा ये हुआ कि हमारी 90% विरास्ट जो हमारे लिए बेकार हो गई डिप्टी नजीर अपने तौवत नुसूँ में अपने क्यारेक्टर से कहलवाया ना जब वो घुसा हो जाता है तो आके सारी शायरी की किताब जलाने लगता है इसी शायरी की वज़े से हम बरबाद हुए है और एक्जाटली यही रवई आप देखेंगे जनून पिक्चर में जब वो नसीर अद्दीन शाह आता है शाम बेनिगल के पिक्चर में वो आके कबूतर उलाने लगता है कि इनी कबूतरों की वज़े से हम बरबाद हुए है तो हमारी बरबादी की दास्तान 1857 से अभी तक जोंकित्यों है हमने शराब में बरबाद हो गए आयाशी में बरबाद हो गए कबूतर बाजी में बरबाद हो गए शायरी में बरबाद हो गए इसको मौईन अख्तर ने एक प्रोग्राम में यूं पेश किया कि जी बड़ी शीन की बड़ी बीमारी है उन्हें का शीन की क्या बिमारी है यह शराब की बिमारी है शबाब की बिमारी है शायरी की बिमारी है तो हमें इस तरह से जो खुदनफरती के अहसास हमारे अंदर पैदा हुआ है और उसके साथ साथ हमने यह समझ लिया आज वो कौम जिसके अजदाद ने खजुराहो बनाया है वो قوم के लोग खड़े होके कहते हैं जी हमारी आपने डांस करते हुए दिखा रहे हैं हमारी राजपतानी को और इसलिए हैस पिक्चर को बैंड कीजिए तो इसका मतलब है कि दरिस्बीन सम बड़ा एक रप्चर हुआ है हमारे माजी में और हमारे हाल में वो रप्चर कलोनियलिय Szm की वज़े से पैदा हुआ उस रप्चर की वज़े से हमने अपने आप को भुला दिया अपनी तहजी्ब को भुला दिया और जो हमारे बेशकीमती पारीने थे उन्हें हमने संगरेजे समझ चोड़ दिया बिन्दार साहब को बहुत उम्दा उनका शेर है कि फिरती है आज मीर का शेर है कि फिरती है आज शेर की गलियों में जहां खाक, फिरती है आज शेर की गलियों में जहां खाक, सोना लिया है गोद में भरकर वहीं से हम, तो ये देखने वाले की नजर है कि जिसे आप पत्थर और रेज और ऐसे समझ के छोड़ रहे हैं संग्रेजों को उसमें कितने कीमती चीज़ां चूपी हुई हैं। दोस्त मांते थे उम्र के फास्थे के बावजूरा तो अनूशा को, अनूशा को, हरे एक को दोस्त मांते देगा, उनके तो मतलब वो उनके से रिष्टा ही इस तरह से गायम हो सकता था, मतलब वो अपनी बज़गीत को अपने ओपर थोग के नहीं चलते थे, तो उनका बड़ तो उनका जो है उनकी जिन्दा दिली और उसके बड़े बड़े किस्से नहीं हमेशा सब के साथ दोस्ती का बरताओ रखा और दोस्तामझ कहीं रखते थे बड़ी शफकत उनकी थी हमारे उपर और मैं क्या मैं तो बहुत कुछ नहीं था हजारों ऐसे लोग दुनिया भर में پھیلے ہوئے تھے جن پہ انہوں نے شب تک بڑھتی دروازیں ان کے ہمیشہ کھلے رہتے تھے داستانگوئی کو بہت انہوں نے پسند کیا بہت فروح دیا اور کیوں نہ دیتے وہ ان کے مزاج کی چیز تھی وہ بھی اسی طرح کی باتیں کرتے تھے اسی طرح کی شکایت انہیں مقتدر اور جاری روایات سے تھیں جس طرح کی جس کے وجہ سے داستانگوئی کو اتنا نقصان پہنچا تھا تو بڑے قصے ہیں ان کے वो उनकी खुद नविष्ट में है वो उर्दू में छप चुकी है आप लोगों को कभी वक्त लगे तो जरूर पढ़िएगा उसको जी और आप कहते हैं कि जब आपने इनको देखा पहली दफ़ा तो बड़े ही एक शाही किसम के बड़े अरिस्टोक्राटिक, कॉस्मो बॉलिटन हाँ ऐसे कैप लगाए वे कैप का बड़ा शौक था हुने तो इस तरह के इस किसम के थियाटर डिरेक्टर थे वो और फुश बाश थे बाजवाख थे खुश पोश थे हर तरह से मतलब वो वैसे तो मतलब मीर साब की तरह कि क्या क्या ले दिये रहे अपना बन के और बहुत हिसाब से रहते थे बहुत स्टाइलिश थे जी और वही जो आप कह रहे हैं कि अवामी अवाम से पूड़े रहे हैं काम को लोगों के सामने लाया लेकिन उनका अपना एक मिजाज था वो उन्होंने बनाए रखा तो यह जो हम बात कर जगे अब modern इसमें आप देखे हैं नहीं इसके हबीब साब के काम के बाद से बहुत काम हुआ जैसे बिहार में बिदेसिया को लेके बहुत काम अब होता है बिदेसिया बाकाइदा एक सिन्फे सुख सिन्फे performance है जो stage पे की जाती है इसी तरह 36 गड़ में भी बहुत से लिहाज से अभी तक वो गडर नहीं मिली है जिसका वो मुस्तहक है क्योंकि as a performance form अगर आप देखें मरसिया गोई को तो मरसिया में जिस तरह की rhymed words जिसे कहते हैं राइम ड़र्स को प्रोस के अंदास से पेश करना इसके लिए शेक्सपेर को जो लोग वेस्ट में करते हैं उन आक्टर्स को बिस बिस तीस तीस साल लग जाते हैं बात को ऐसे आप शायरी को अदा किये कि ये मालूम ही ना दे कि ये शायरी है ये जो हमारी मरसिया गोई की रिवायत है ये बे इंतहा पहुचा हुआ performance का form है लेकिन हम उसे वो अभी ये वो गदर नहीं देते हैं कि ज भांड जो हैं हमारे यहां stand-up comics हुआ करते थे भांडों के बड़े-बड़े किसे हैं और उसमें से एक दो किसे मैं आपको सुनाता हूं कि मतलब on the spot वो actors भी थे singers भी थे एक साहब एक भांड के यहां एक वो अपने जो हैं वो क्या नाम है किसी साहब ने बुलवाया उनकी की मंडली ने उन्होंने performance पेश किया और जैसा कि दस्तूर था कि जिसने बुलाया है आपको उसकी बेज़ज़ती आपको जरूर करनी है तो आखिर में उन्होंने साहब एक दुशाला दिया उनको तो भांड को जो अस्ताद था उसने दुशाला लिया हाथ में और बड़े गोर से उसको देखने लगा तो उन्हें का जी क्या देख रहा हूं क्या लिखा है पर चश्मा लगा कि उसने देखा ये क्या चीज़ है और मुहम्मद ररसूला कैसे होगा उन्हों ने इतनी पुरानी और बोसीदा चीज मुझे दिया जो हुज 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 हु performance form था और ये जो ability improvise करने की ability थी और wit था इसको हमने ये कहके गिरा दिया और जब लोग कहते हैं कि शारुक खान कहता है मैं भांड हूं तो मुझे अच्छी बुरा लगता है क्योंकि अभी आप उस पाये के कलाका नहीं हुए हैं जिस पाये के भांड थे आप अपने आपको खामका अपने आपको exalt कर रहे हैं कि आप भांड हैं वहां पहुंचने में अभी आपको तीन चार्व दाईयां लगेंगी एक साब भांडों के उस्ताद यहां देहलीम की बात है उस वहां परफॉर्म कर रहे थे दाखस देहलवी हमारे जो शायर थे उन्होंने कुछ बुरा भला उनको कह दिया था तो अब भांडों के उस्ताद ने देखा दाखसाब मीरे मजलिस थे यहां सामने बैठे हुए थे उसने क्या कि उसको उनसे खुंदक थी खार खाये बैठा था उसने अपने अस्ताद अपने चेले को बुलाया बंदुख ले किया अबे उसने कहां सामने कर अब बंदुख जैसी उसने सामने की उसने का दाख अबे उल्लू के पट्टे दाख अबे कमीने दाख अबे हरामजादे दाख इस तर ने बिल्कुली खतम कर दिया, ये कह के कि जी ये तो भांड है, तो जनाब performance को जब हमने इस तरह से खतम किया और इसको वो किया, तो हमारे सारे performances, forms जो हैं, वो खतम हो गए, अब ये पदमावत की जो रिवायत है, चंदायन की रिवायत है, मुला दाउत की रिवायत है, बदा अब चंदायन क्या चीज़ थी, और मस्जितों के मिंबर से क्यों पढ़ा जाता था, और क्या उनकी उस जमाने के मुसल्मानों का इमान कमजोर था, जो वो चंदायन पढ़ते थे, और आज अलहम उनसे बहतर मुसल्मान है, कि हम जो है वो, मतलब, बिरियानी खाते हैं, जो वो नहीं खाते थे, किस तरह से हमारा इमान और मुस्तहकम हो गया, उनके मुकाबले में, पता नहीं मतलब, लेकिन एक जमाना था, जब ये पढ़ा जाता था, और ये किया जाता था, एक चीज़ तो मुझे वाज़े नज़र आती है, उनके इमान में कमी थी, कि वो अल्ला सारी अपनी मीरास को इसी तरह खो दिया है, तो रहुड़ा वक्त तो और है मेरे खायल से, जी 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 जी, आपके अर्दू के शायकीन है, इस बात का ख्याल रखें, कि जी इस तरह के मजमूमें और इस तरह के जगहों पर बाचीत की अतनी एहमियत होती है, जी बिर्यानी कबाब की होती है, बिल्कुल और यह कोई टेलिविजन डिबेट है नहीं, ओर्डियन से जी, आप में से कोई कुछ कहना चाहते हैं, या कुछ पूछना चाहते हैं, तो माइक दे सकती है, पर हाप ने ने, 1857 के बाद से तो देखिए, 1857 की वज़े से ही सारा, मतलब 1857 ऐसा नहीं होगा, 1857 आया एक परदा आड़ गया, 1857 ने जो हमारी शिकस्त हुई, उसके बाद से हम सब के रवईयों में, हमारे उस वक्त के जो गवाईदीन थे, जो हमारे मेमार थे, कौम के, उन सब के रवईयों में बड़ा बुनियादी फर्क पैदा हो गया, लेकिन 1857 के बाद तक भी रिवायत इतनी जिन्दा थी, कि जब लखनौ में मुन्शी नवल किशोर ने, वहां के सब बड़े दास्तान, गोईयों को जमा करके दास्ताने लिखवा के शुरू की, तो ये दास्ताने अमीर हम्जा 1880 से लेके 1910 के दरमियान 46 जल्दों में चपी, 46 हजार सफ़ाहत पे पहली हुई ये दास्तान, इससे बड़ी, इससे लंबी कोई किस्सा कहानी सुनाई नहीं गया दुनिया में, तो नहीं, मेरा खैल 1857 बहुत बड़ा ब्रेक है बहुत बड़ा रप्चर है, सारी चीजें बदल गई उसके बाद से, मतलब हमारा सरसायत का रवया, मुसल्मानों का रवया, अर्दुवालों का रवया, वो सब कुछ बदल गया, वरना हाली और आजाद ने जिस तरह से हमको तलकीन की किस तरह की शारी लिखनी चाहिए, औ नेचरी शायरी लिखनी चाहिए, क्योंकि हम जो लिखने हैं, उसके तो मुबालगा होता है, वो बेकार होता है, जूट होता है, हमको असली इनसान की जजबात की अकासी करनी चाहिए, हर चीज़ बदल गई सर, हमारी दाफ्तान गोई खत्म होने की मतलब वज़ा जो है, एक को जो हम अंग्रेजों के मुकाबले हुच को हकीत हम जने लगे, जूसरी सर, क्या ये भी है कि जो पॉलिटिकल स्रुक्चर, जिनीजी बीसी स्थाप्टी में चेंज हो रहा था, और जो ट्रैडिशनल नौ कोई पेटरन होगा कला का, तब कला बरकरार रहेगी, पेटरन नहीं होगा, तो कला नहीं चलेगी, क्योंकि उस वक्त मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर तो थी नहीं जो इन्हें गरांट देती, तो ये सुनने वालों और शायقین के उपर मुनहसर थे, शायقین ऐसा भी नहीं था कि उ आखरी बड़े दास्तानगों हैं, उनके बारे में किस्सा है, मतलब कि वो जब मचलिसें अपने घर पे करते थे, उसके बाद से लोग ताख में पैसे रखके जाते थे, तो बहरहाल ये चीज़ हमारी जो परफॉर्मनस फॉर्म्स थी, वो पेटरन्स पर डिपेंड करती थ ओपरा क्यों चलता ए, इटालियन कोई नहीं सांश्त मचता, कोई नहीं लेकिन। अपरा धूमधाम से चलता है, अभी भी चलता है, इंगलिंड में भी चलता है, फ्रांस में भी, इटली में भी, अमरीका में भी ऑपरा सुनने लोग जाते हैं, तो कोई चीज ये स पहनपारों और शाकारों की जरूरत नहीं है जो मसवरी में और अर्किटेक्चर में और हमारे स्कल्प्चर में लोग छोड़ गए हैं तो आर्ट की जरूरत उसी तरह की जरूरत है जैसे पेड़ पौदों की जरूरत है और हवा की जरूरत है और पानी की जरूरत है वो हमेश गाली देते हैं अपने राजे रजवाडों को कि बड़े अयाशी करते थे और ये करते थे वो करते थे लेकिन 1857 से लेके 1947 तक आप अगर देखें तो हमारी classical music की रिवायत को किसने जिन्दा रखा कौन से घराने थे जहां से बड़े बड़े नाम मनसूब थे कौन लोग थे जो उनको patronize करते थे 1947 तक जब तक modern stage music का concert stage नहीं आया है हमारे जो रजवाडे थे जो नवाब थे उन्हीं के आँ जा जाके लोग perform करते थे उन्हीं के आँ competition होता था ये सिर्व इत्तिफाक नहीं है कि राजस्थान में हमारी बहुत सी folk performing forms बची हुई है क्योंकि राजस्थान में राजे रजवाडे बहुत से बचे हुए थे यूपी बिहार में खतम कर दिये गए और उन्हों ने उन traditional tastes को जिन्दा रखा है अपनी patronage देगे एक और बात जेरा comment है जिए जिन्हों ने सवाल किया था मोपाल में बटोले बात होते हैं जी जनाब और अभी भी जी मतलब वो चल रही है वो रवायच चल रही है अच्छा schools में बात-पोशी भी कहते हैं वसे जी अच्छा schools के अंदर story teller अलगते होते हैं बच्चों को मतल आप में पढ़ करके एक अंदाज होता है कहानी कहने का तो वो संस्था भी भी जिन्दा है जैसे दास्तान को कह सकते हैं और अब मतलब अच्छों जब घर्मी की छुट्टिया थोड़े दिनों में आने वाली है कमर चैंप लगते हैं तो वहां से स्कूरी जाते हैं जी जी बिलकुल बज़े दो चीज़ें आड़ करनी है मैं आप से एक सवाल करना चाहता हूं आप मैंसे कितने लोग ते जिन्होंने स्कूल में साइन्स पढ़ी थी जड़ा एक पनट हाथ उठा दे जड़ा बस इतनी लोगों ने आपने वो जो साइन्स पढ़ी थी स्कूल में उसका आपको कुछ भी फाइदा है आज कोई भी चीज़ आपको याद है आपने वो पढ़ी नहीं होती तो आपकी जिन्दगी पे कोई फरक पढ़ जाता बिल्कुल नहीं पढ़ता आपको इससे मतलब ही नहीं है ये बात वो मैजिक और साइन्स की टॉमस ने बहुत बड़ी बात कही है जी हम आज जब लाइट के स्विच पे बटन दबाते हैं इससे लेना देना नहीं है कि टिकनॉलिजी क्या अप जल जाए हमें तो इससे मतलब है कि जी बल्ब जल जाए आप वो बिल्कुल नहीं पढ़ते आपके जिन्दगी पर बिल्कुल कोई फरक नहीं पढ़ने वाला था बजाए इसके अगर ये कहीं स्विच जादा बेहतर होगी आपकी जिन्दगी कहीं स्विच जादा बेहतर होगी है कि इसके लिए अर्बनाइजेशन चेहरी सब्वेद आ जाना और जीरे चेहरों में चीज़ादा उमर भी नहीं है लेकिन बटसर में हमारे गौव में स्वांग वगारा अब भी हर्याने की बात कर रहे हैं आप जी जी तो लेकिन किस्ता रूफ बसंद किस्ता पूर्ण भगर जी देखिए वो सारे वो होते थे और वहां ये भी डिस्टिंशन करना मुच्छ था कौन कहने वाला है कौन ऑडियंस है कर वो इसने मिस्टोड आते थे जी बिलकुल यही विए इतालियन वो देखा था तो इसमें शामिल था मैं कोई ब्रहमिस्ता हो गया कि यह नाटक हो रहा है या कुछ रचाई है हकीकत है और यह कौन सी दुनिया है कि और मैं इसका हिस्ता हूं नहीं हूं तेरा कहने का मतलब है कि वो जो गोल बंदी करते लोग बैखते थे जी जी जी बिल्कुल अर्बनाइजेशन सही बात पहले हमारी जो जो ती वो गाउं और एक रूरल और एक अर्रिकल्चर बेस्ट कल्चर था अब हम अर्बनाइज हो गया है उसके वजए से बहुत फरक पड़ा है लेकि उसकी दो बात नहीं कि अर्बनाइजेशन एक ऐसी चीज़ है जिसके लिए जिससे आप सब कुछ एक्समें हैं और कुछ भी एक्समें नहीं होता है हमारे यहां कम्यूनलिज अर्बनाइजेशन की वजए से वरीबी क्यों है अर्बनाइजेशन की वजए से हमारे यहां लोग एक दूसरे को भूल गए अर्बनाइजेशन की वजए से पड़ोसी पड़ोसी को नहीं पहचानता अर्बनाइजेशन की वजए से अर्बनाइजेशन की वजए से तो अर्बनाइजेशन उस तरह का explanation है जिसमें हर चीज बिलकुल सही कह रहे हैं आप बिलकुल लेकिन इट explains nothing at the end of the day क्योंके अर्बनाइजेशन तो इंग्लेंड और यूरोप और फ्रांस में भी है वहां क्यों आपरा की रिवायत जिन्दा है और वहां क्यों उनकी रिवायत और इक्तिदार जिन्दा है तो yes to certain extent बट attitude से बहुत फरक पड़ता है आप attitude क्या है किस चीज समझते हैं कि आपके सहेजना चाहिए और कौन सी चीज आपके आस पास की हेगेमार्ट कल्चर आपको और कौन सी चीज नहीं सहेजनी चाहिए अगर पूराँ भगत है या गुल बकावली है या या किसे उनको वो मानिता दी जाए कि जी ये जानने की चीज़ है और जिसने नहीं जाना वो जाहिल है अगर ये समाज में रवईया बनेगा पूरन भगत के किस्से भी लोग जानने लगेंगे After all लोग मैकडॉलेंज में सिर्फ इसलिए नहीं जाते हैं क्योंकि वहां का बर्गर बहुत अच्छा होता है लोग मैकडॉलेंज में इसलिए जाते हैं कि आप जा रहे हैं राम जा रहा है शाम जा रहा है हुमा शुमा सब जा रहे हैं तो हम भी जा रहे टेस्ट टेस्ट जो है किसी चीज का इंट्रिंजिक नहीं होता है कोई साथ टेस्ट पैदा किया जाता है और टेस्ट वरना ये कहना कि टेस्ट इंट्रिंजिक होता तो हमारा गाजर का हलुआ फ्रांसीसी को भी उतनी अच्छा लगता और जापानी को भी उतनी अच्छा लग तो जो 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 से कहते हैं न मिजाज और जाइका और टेस्ट और रस, वो किसी चीज़ में अंदर नहीं होता है, वो पैदा किया जाता है या खत्म किया जाता है? जोड़ना चाहरी थी कि यही इस तरफ जी जी बिल्कुल शायद वो शौक या वो नहीं है या समझ भी नहीं है बहुत जादा सब कुछ नहीं समझते जो आप दास्तान में कर रहे हैं या उसके माने नहीं समझते बावजूद इसके जो एक तरह सुनने जा रहे हैं तो मैं भी जाऊं सुनने के लिए शायद वहां पहुचना अची बात है तो उसको एक फैशन स्टेट्मेंट बनाना भी जिम्मेदारी जी बिल्कुल बिल्कुल आप जैसे आप जैसे लोग आते हैं तो आपको देखके दस लोग और आते हैं कि नगमा सहर जाती हैं दास्तान कोई सुने हम भी सुने तो आप जैसे लोगों के हमें बहुत जरूरत है नहीं बिल्कुल उसमें कोई शक नहीं है और देखिए उसमें पर यही बात है कि पावर का इस्तेमाल किस तरह से किया जाए क्या पावर अपने आप में बेकार चीज है या उसका करके हम कोई अच्छी चीज पहला कर सकते हैं तो अगर दास्तान कोई फैशनेबल बन रही है तो आपनी दास्तानों में सुनाते हैं हम ग्रहीम और कबीर की दास्तान चीज़ें सुनाते हैं अब ये ठीक है अब ये ठीक है जानना चाहूंगा एक तो दरफास आप से यह है कि इस गुफ्णों के इलावा बहुत कर दोस्तों की ये खाईश है कि कभी नगमा सहर और में पारुक्री कोई स्टेज कहां ये तनी बड़ी स्टार हैं कहां आएंगी हमारी नास्तान कोई के लिए ये शाखितों का नाम सुनके मुझे जो है ना वो मेरा खैल है वो जो प्रॉपिगांड़ना मिनिस्टर था हिटलर का गेबल्स नाम था उसका वो कहता था कि बनाई हीर दे वर्ट कल्चर आई रीच फॉ माइ गन जी आप सवाल करें जी आप कहरें अक्सर हमारे दोस्ते इसी का थेटर से कोई तालूप नहीं था कि जानते भी नहीं थी ये सब्सक्राइब और बहुत अच्छी उसी बोलना भी नहीं जाते तो दास्ता इसाल करें कि आप आपके पास आते थे कि हम भी दास्तान करना चाहा रहे हैं कि यह प्राइब कर सकता है किसी तरह के अंदर जोख होता है पिर शॉक पैदा होता है तो आप अगर उसमें करना चाहेते हैं तो जिन लोगों के साथ मैंने काम किया बेशतर ना अर्दू जानते थे ना कोई स्टेज का एक्सपेरियंस था और आज अल्हमदोलिल्ला तूटी पूटी कर रहे हैं दास्तान कोई और तूटी पूटी ही कर सकते हैं क्योंकि जनाव हम पिछले जमाने में मैं होता तो मुझे दास्तान के स्टेज पे उतरने में 15-20 साल की मशक्कत लगती आज चुकि जमाना खाहिल खाली है और हर तरफ जाहिल भरे हुए हैं सुनने वाले भी और सुनने वाले भी इसलिए मैं भी उस्ताद बन गया हूँ और मेरी देखा देखी जो मेरे साथ काम करने वाले थे वो भी उस्ताद बन गए है क्योंकि कोई टोकने डोकने वाला है नहीं जाए उस्ताद खाली इसमें जिसको चाहिए कि अपनी दुकान लगा दे और कह दे जही मामला साब उर्दू का है माफ कीजेगा कि जिसको मतलब शुद्बुद है थोड़ी बहुत वो उर्दू का एकसपर्ट है और क्यों नहों जब जमाने ही ऐसा है जिसको जमाना चढ़ाएगा, वो ही चढ़ाएगा और क्या बात है। देखें कितने सही वक्त पे अतर साब तर्शीफ लाएं जी। हलो, हलो महमुद साब और नजमा जी, मेरा एक सवाल है, आच्छली मैं पिछले साली रेखता में दास्तान गोई सुना पहली बार, तो कुछ बुक्स भी थी वहाँ पे वो नसुरेदीन शाह शाय नियॉयॉक में दास्तान गोई करते हुए कोटो थी, अच्छली में देख रहा हुए कि मैं किसे कहानिया फोक पे उसमें बहुत इंट्रेस्टेट रहता हूँ और मेरी दादी तो माशालला रोज एक नई किस्ता सुनाती थी मुझे जो मेरे पापा बोलते हैं मेरे को तो कभी नी सुना, वो मन से ही बना देती थी लाइव तो व गाना होता है या सौंग होता है उसको आप गजल भी हो सकती है नगमा भी हो सकता है गीक भी हो सकती है भजन भी हो सकता है तो देर आर सम टेकनिकल डिफरेंस जैसे रादीर काफिया तो हो नहीं है तो गजल हो तो या बहर में हो नहीं है तो ऐसे दास्तान गोई, किस्ता गो गोई तो बेशक है जो आपकी दादी करती थी जो कुछ भी आपकी दाधिया नानिया करती थी वो बे इंतिहा मुठ्तर चीज़ है उसकी खडर करें और जो चीज हमारे उर्दू के नक्तात कर रहें उससे उनको ज्यादा बहतर समझें और ज्यादा मानी फेस समझें और ज्यादा उसकी इज़त अफजाई करें हमारा समाज जो है उससे ज्यादा तरक्की करेगा बिलकुल वो किस्सा गोई थी उसमें कोई शक नहीं लिए ऑड थोस्यादा वे थैसे लिए तो ऑफजआर उससरी वे उसमेंkefो ने मैं grappling जा में जैंव फुरण सिर्या दोबMartina मने वैसे मेंयों किस्सा वंचित होती करना नोचर्च थार्य श्यादा है olmेरा मुको एसमें 50 आत्या ख्रचूंग कोenne बाइस फुरहना कोई हकी ने थी थील स में पता भी नहीं था कि ऐसे चीज़े होती हैं, तो यह वापस से स्प्रेट कैसे होंगे मतलब, हम रीटेन कैसे कर पाएंगे अब में गल्चे को वापस जैसे एक तो मेमूद जैसे को वो जर्या है कि उससे हम सब लोग मैंने भी ऐसा नहीं कि अलिफ लेला और तमाम चीज़ है इसके लिए, और सबसे ताकत वर अगर कुछ है तो वो है वाटसाप, तो उससे आपको जो मिलता है वो बहुत बहुत पहलता है, टेलिविजन एक जरिया है, अफसोस है कि टेलिविजन के जरिया बहुत जादा इसका पहलाब नहीं कर सकते क्योंकि इसकी अपनी बंदिश और इसमें आगे मैं ये जोड़ना चारी थी, महमुद आपसे सबजना चारी थी, कि हम लोग ने बार-बार बात की कि ये जो फॉर्म था या हमारी रवायती थी, वो दब गई या वो छूट गई, वो दरकिनार हुई, लेकिन उनका उभार हुआ, उसमें कोशिश ये रही, इंतजार हुसेन और हभीब तन्रीर सहब जैसे लोगों की, आज के दौर में उनकी जगए, एक तो हमने आपने बात की विदेशिया की भी की भिहार में भी भी वो बहुत हो रहा है, और तो वो एक मिला जुला सा दौर मुझे लगता है कि कहीं पे कोशिश भी हो रही है वा पिलर हो रहा है, बिलकुल नहीं, यह तो हैं बहुत सारी चीज़ें, थेटर में भी, modern थेटर में भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें नहीं है, जो थेटर का हमारा modernism है, जैसे गिरीश करनार ने जो नाटक लिखे हैं, उसमें हमारी mythological stories को बहुत ज्यादा treat किया है, तो modern और tradition म ऐसा कोई बहुत बड़ा वो gap नहीं है, देखिए हम वो तो हो नहीं सकते जो 1857 के पहले थे, और ये भी जरूरी नहीं है कि हम वो होना चाहें, कि ऐसा भी हम नहीं कह सकते, ये 1857 के पहले का जो मौाश्रा था, या उसके पहले का जो फर्त था, वो हर तरह से ideal था और हमें व उपने तालीमी निजाम में पढ़ाते हैं, और तालीम के जरीए और एकदार के जरीए बहुत सारी चीज़ें जो हम पे थोप रहे हैं, उनके इलावा भी बहुत सी और चीज़ें हैं, जिने हमें दर्खोरे आतना समझना चाहिए, जी जरूर मैं तो फिर से इस बात को होना चाहिए, साइन्टिफिक एटिशूड होना चाहिए, अजी साइन्टिफिक एटिशूड क्या होता है ये पता नहीं, क्योंकि साइन्टिफिक एटिशूड से तो साइन्स नहीं पलको है, साइन्स लिबाडिटरीज में पनपता है, साइन्टिफिक एटिशूड रखके ये दांत ऐसे करिए तो जो साइंटिफिक तरीका है उसको फिका वाले हमारे वहां पहुंचे हुए हैं पहले ही जिन्दगी जीने का तो साइंटिफिक आर्टिचूड को आप चेज मत कीजिए वो फक्यों के लिए रहने दीजिए आप जो है किसे कहानिया सुनाईए लोगों को किसे कहानिया पढ़िए किसों से ही बात निकलती है नहनु नकुसु अलाइका हसना कससा कुरान में भी आया है किसों को वो मुकाम कीजिए जिसके वो मुतहम्मिल हैं जिसके वो जो मुस्तहक हैं और हम सब यकिन एक बहुतर समाज में सास लेंगे जिनदा रहेंगे बहुत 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 शुक्रिया जनाभ यादि कि समाज करने को ऐसा परसेप्शन मना लेते हैं कि मतलब साइंस बढ़ना जाता अच्छी बात है अदब पढ़ना बुरी बात है इमेनिटीज बुरी चीज है बसलब कल मैं अख़बार पढ़ा तो इसमें एक ख़बर मैंने पढ़ी सुशल मीडिया पर देख रहा था तो जो एपल जो मैक करके जो कमपनी है उसका सीओ है वूस करके ना में कुछ है उसना बयान दिया थै कि इंडियांस होते हैं हाड़ वर्किंग तो बहुत होते हैं एं दॉक्तरों को बहुत इज़त की निगाह से देखा जाता था हमारी फिल्मों में भी डॉक्तरों का किरदार था बड़ा शरीफ होता था वो शरीफ होते थे शरीफ बुलते थे अब आज के जमाने में हमने वो इज़त नहीं देते लेकिन डॉक्तर हो या इंजिनियर हो दर असल तो वो एक glorified mechanic ही है उससे जादा तो वो है नहीं अब आप mechanic को वो दरजा नहीं देते हैं और उसको वो दरजा देते हैं ये अलग बात है लेकिन मुझे नहीं लगता कि ऐस सच science पढ़ने वाले बहुत पढ़े हैं दुनिया में कुरिया वाले भी पढ़ रहे हैं चाइनी मुझ के साथ एक मस्जिद बनी हुई है और यही जामिया का हाल है और आप जो हमारे जो जितने जो हमारे जो WhatsApp पे जो मुसल्मानों के खिलाफ प्रोपेगंडा हो रहा है उसमें से सब कम से कम 50% उसके ड्राइवर्स एंजिनियर्स हैं तो अलहम्दोलिल्ला मैं इंजिनियर् और मुझे वो इसलिए लेकिन बेराल इससे भई अब मैं क्या आर्ज़ करूँ आप से देखिए एक मुनियादी सवाल है इससे बहुत बालातर है हिंदुस्तान हो पाकिस्तान हो बांगला देश हो दिनिया के जितने गरीब मुल्क हैं वो सब चाहते हैं तरकी आफ़ता बन था झाएते हैं कि हमसब जो हैं नू यॉयोक बन जाएं infronta एक अब नो एकनाद सब नू यॉयोक बनना चाहते हम सब का मुस्तक्बिल हमारे माजी में तै हो चुका है एक नियोक जो हमारा माजी है वह हमारा मुस्तक्बिल होगा उसके लिए हमें जितनी विजली चाहिए जितना पानी चाहिए, उसके लिए हमें जितने वसायल चाहिए, धर्ती मैया पे हमको जितना अत्याचार उसके लिए करना है, उसके लिए हम और आप तयार हैं, तो फिर एंजिनिर ने बनाईए, साइंटिस्ट बनाईए, टेक्नॉलोजी को बढ़ाईए, और क्या तेक्नॉल तुनाई देख, आपका ही है, जी. Yeah, my question is actually, like you said that there is a certain part of India, you know, who wants to move towards the west, right, we follow them and we feel that that's why. The west is right here, we are holding the west here, we are wearing the west, we are sitting on the west, the west is right here. Of course we are, so there is a certain part of us which wants to, you know, copy them because we feel that that's what modernism is all about, but then there is a certain part of us which wants to go back to our roots, right, we believe that that's our culture and the problem is that the urban Indian today is sort of stuck in this push and pull of, you know, going back and moving forward and there is a constant need of fitting into a certain category. Whether we call ourselves modern or we call ourselves, you know, attached to a root, so where does the urban Indian actually find, I mean, will find themselves, where do we actually move to say that, okay, this is where we are going to get our identity. You are quite right, you see, that there is a tension, there is an anxiety as to what is our identity in the modern world, where are we going, we are all using the same mobile phones, the same Instagrams, the same Facebooks, the same WhatsApps, we are traveling in the same kind of metros, going to work in the same kinds of places, we live in the same kinds of houses. So, what constitutes our Indianness, what constitutes our Muslimness, what constitutes our Indian Muslimness, you know, when we are pretty much like anybody living in Abu Dhabi or New York, there is an anxiety, that anxiety is also causing stress and is also causing a reaction which is all over the world, you can see that, you know, I mean, I think more women are wearing the hijab today than they ever did in my, when I was a child, you know. And I have seen in Butler house in Jamia, more women wearing burqas today than I did when I, 20 years ago. So, that is, there is an anxiety, there is, there is, there is a stress, there is no given solutions to it, don't go for any given answers, I mean, there are TV, just say, America may TV pe evangelicals hain, वैसी हमारे हमारे अपने मौलाना एवांजलिकल्स हैं, जो आपको टीवी पे बताते हैं, don't go by preconceived solutions, everybody has got to find their own via media, everybody has to struggle through this. identities are not fixed in time, identities evolve and change, and identity is not even the most important thing, you know. It's, it's, it's a, आपकी क्या अकीदे हैं, आपकी क्या belief हैं, वो कोई जरुरी नहीं है कि किसी visiting card में आए, काइनात से और काइनात के पैदा करने वाले से आपका जो रिष्टा है, वो आप खुद कायम कर सकते हैं, और उस रिष्टे पे चल सकते हैं, कोई जरुरी नहीं है कि कि किसी बनी बनाए लीक पे आप चलें. मेरे काँ से इतना ही वक्त था आप एक शेर, मेरा को सवाल नहीं है, लेकिन एक शेर करदार जाफरी का मेहमूद की सलाहियत और शक्त की तवानाई की नहीं है, अकीदे बुझ रहे हैं, शम में जां बुल होती जाती है, मगर जौके जुनू की तोला दामानी नहीं है, क्या क्या था।